Hello everyone, welcome back to our channel Study Isle. एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल Study Isle में स्वागत है। तो आज हम लोग लास्ट पार्ट जिसने फॉलो किया होगा उनको पता होगा हमने क्वेश्चन नंबर 35 तक कर लिया था। आज क्वेश्चन नंबर 36 से कंटिन्यू करेंगे। Again class 9th RD Sharma MCQs factorization of polynomial. जिनके पास नई एडिशन है, अगर आप वो वीडियो को देखते हो तो आपको थोड़ा बहुत प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है, क्योंकि जो मैंने वीडियोस बनाया था वो पुरानी एडिशन की बुक्स बनाया था, तो क्वेश्चन थोड़ा सीक्वेंस आगे पीछे होगा, ठीक है। क्योंकि जो नया बुक है उसमें एक आध क्वेश्चन बीच में इन्होंने ऐड कर दिया, कुछ क्वेश्चन लास्ट में इन्होंने ऐड किया है। तो जो बीच में ऐड किया, किसी किसी सारे चैप्टर्स में नहीं किया है, कुछ कुछ चैप्टर्स में, तो जहाँ बीच में ऐड किया वहाँ पर थोड़ा सीक्वेंस आगे पीछे शिफ्ट हो गया है, लेकिन उससे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। 99-98% क्वेश्चन सिमिलर है, बस कुछ कुछ क्वेश्चन ऐड किया गया है और जहाँ पे लास्ट में एडेड है, ठीक है, अगर उन सारे क्वेश्चन में अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। जो रिमेनिंग क्वेश्चन नई बुक में ऐड किया गया मैं उसके सॉल्यूशन भी अपलोड कर दूंगा, ठीक है। जैसे 32 से जब मैंने वीडियो बनाना स्टार्ट किया, मतलब 31 तक जो पुरानी बुक थी इस चैप्टर में 31 क्वेश्चन नंबर 31 तक था। 32 से किसी बच्चे ने कमेंट किया था सर उसमें दिक्कत आ रही है, तो मैंने अब 32 से 35 लास्ट वीडियो में अपलोड किया, लास्ट पार्ट में। आज 36 से आगे कंटिन्यू करेंगे, ओके। तो कुछ सजेशन वगैरह हो कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो, कुछ प्रॉब्लम, कभी-कभी कुछ गलतियां भी हो जाती है, ठीक है, तो कॉन्सेप्ट पे ध्यान दिया करो, कैलकुलेशन में गलती हो जाती है तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ओके। चलो क्वेश्चन 36 से स्टार्ट करते हैं। तो 36 में हमारे पास when a polynomial p of x is equal to ax square plus bx plus c is divided by x, x minus 2, x plus 3, the remainder obtained are 7, 9 and 49 respectively. The value of 3a plus 5b plus 2c is. कुछ नहीं करना है आपको, आपको यहाँ पे रिमाइंडर थ्योरम का कॉन्सेप्ट यूज होगा। तो p of x given है आपके पास, p of x क्या है, ax square plus bx plus c, ठीक है। इसको डिवाइड किया गया है x से, ठीक है, इसको डिवाइड किया गया है x से, तो इस x का रूट क्या होगा, 0 होगा। फिर इसको डिवाइड किया गया x minus two से, तो इसका रूट क्या हो जाएगा, इसको इक्वल टू 0 पुट किया, यहाँ से आ गया x is equal to 2, मतलब एक जीरोस, एक x is equal to 2 और एक आपके पास है एक, फिर डिवाइड किया गया x plus thirteen से, सॉरी x plus three से, तो x plus three को इक्वल टू 0 पुट किया, x is equal to minus three, ये ठीक है। मतलब जब x से डिवाइड किया गया तो रिमाइंडर क्या था, 7। जब हम x के जगह पे 0 पुट करेंगे तो रिमाइंडर 7 आएगा, इसका मतलब ये है। जब x minus two से डिवाइड किया गया तो रिमाइंडर 9, मतलब जब x को हम 2 पुट करेंगे तो रिमाइंडर 9 आएगा। और जब x plus three से डिवाइड किया गया तो रिमाइंडर 49, मतलब जब हम x को माइनस थ्री पुट करेंगे तो रिमाइंडर 49 आएगा, यूजिंग रिमाइंडर थ्योरम। तो अगेन एक एक करके वैल्यू पुट करेंगे। पहले हम निकालते हैं p of 0, जहाँ जहाँ x है वहाँ पे ज़ीरो पुट कर दो, तो ये हो जाएगा a इंटू ज़ीरो का स्क्वायर, ये ज़ीरो हो जाएगा, b into zero plus c, और रिमाइंडर क्या था, रिमाइंडर इस केस में सेवन आएगा, ये इक्वल टू सेवन, रिमाइंडर के इक्वल होता है। यहाँ से c की वैल्यू आ गई, c is equal to seven, एक वैल्यू आ गई आपके पास। फिर जब आप x माइनस टू से डिवाइड कर रहे थे, आप x माइनस टू से डिवाइड कर रहे थे और रिमाइंडर नाइन आ रहा था, तो x के प्लेस पे आप टू पुट करोगे तो रिमाइंडर नाइन आएगा, मतलब p ऑफ टू जो होगा वो इक्वल टू नाइन होगा। रखते हैं तो ये हो जाएगा a इंटू यहाँ पे टू का स्क्वायर मतलब फोर, b इंटू टू मतलब two b plus c is equal to nine. तो ये four a plus two b और c के प्लेस पे हम सेवन रख सकते हैं इज इक्वल टू नाइन। तो ये आ जाएगा four a plus two b, seven को यहाँ सब्ट्रैक्ट किया, ये आ गया टू, नाइन में से सेवन को सब्ट्रैक्ट किया तो टू आ गया। ठीक है, चाहो तो टू कॉमन ले सकते हो। ठीक है, मैं यहाँ साइड में कर रहा हूँ, बाकी चीज़ें कॉपी कर लेना, मैं इरेज करूँगा। तो ये कितना आ जाएगा, टू कॉमन लोगे, ये आ जाएगा two a plus b is equal to two, two से डिवाइड किया तो ये आ जाएगा two a plus b is equal to one. ठीक है, तो यहाँ से आप b निकाल सकते हो वन माइनस टू ए, ये भी लिख सकते हो b को। ठीक है, अब नेक्स्ट अगर x प्लस थ्री से डिवाइड करेंगे रिमाइंडर फोर्टी नाइन आएगा, मतलब x की प्लेस पे अगर माइनस थ्री पुट करते हैं तो रिमाइंडर फोर्टी नाइन आएगा। ठीक है, तो इस चीज़ को हम यूज़ करेंगे। ठीक है, तो अब हम नेक्स्ट पुट कर रहे हैं, यहाँ पे निकाल रहे हैं f of p of minus three. तो जहाँ जहाँ x है वहाँ पे माइनस थ्री पुट करोगे तो ये हो जाएगा a इंटू माइनस थ्री का square plus b into minus three plus c is equal to forty nine. तो ये हो जाएगा तुम्हारा nine a minus three b, c के प्लेस पे आएगा seven is equal to forty nine. Seven minus किया, ये हो जाएगा nine a minus three b, ये हो जाएगा forty nine minus seven forty two. चाहो तो थ्री कॉमन ले सकते हो या सीधा बी के प्लेस पे जो थ्री कॉमन ले लेते हैं। अगर थ्री कॉमन लोगे तो ये हो जाएगा three a minus b is equal to forty two. तो थ्री से डिवाइड कर दो यहाँ पे, तो ये आपके पास आ जाएगा three a minus b is equal to fourteen, ये आ गया। अब b की वैल्यू आप मान चुके हो वन माइनस टू ए, तो b को पुट करोगे वन माइनस टू ए और सिंप्लीफाई करोगे। ठीक है, तो मैं थोड़ा सा इरेज कर रहा हूँ ऊपर का, तो यहाँ कर देता हूँ, यहाँ पे।
तो इस इक्वेशन में आप b के प्लेस पे क्या पुट करोगे, वन माइनस टू ए, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा three a minus one minus two a is equal to fourteen. तो ये आ जाएगा three a minus one plus two a is equal to fourteen. One यहाँ ऐड हो जाएगा, ये हो जाएगा five a is equal to fifteen. तो यहाँ से ए की वैल्यू आ जाएगी थ्री। ये तो कर सकते हो आप डायरेक्टली, ए की वैल्यू थ्री, तो यहाँ ए को थ्री पुट करो, ये यहाँ पे आप ए को थ्री पुट करो तो two into three six, one minus ये माइनस फाइव। तो कहने का मतलब है ए की वैल्यू थ्री और बी की वैल्यू माइनस फाइव और सी की वैल्यू सेवन आ गई। और हमसे क्या बोला गया, हमसे बोला गया find value of three a, three a plus five b plus two c. चलो निकालते हैं, three a, three a plus five b plus two c. तो थ्री ए मतलब three into three nine, five b मतलब फाइव इंटू बी, ये हो जाएगा minus twenty five plus two into c मतलब फोर्टीन, सी की वैल्यू फोर्टीन है। तो nine plus fourteen twenty three minus twenty five minus two, ये आपका आंसर आ जाएगा माइनस टू। ठीक है, तो माइनस टू देखो ऑप्शन कौन सा है, डी, डी आपका करेक्ट हो जाएगा। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। कुछ नहीं है, एक पॉलिनोमियल गिवन है, ठीक है, उस पॉलिनोमियल को x, x minus two, x plus three से डिवाइड किया गया है, जिसमें रिमाइंडर एक में सेवन आ रहा है, एक में नाइन, एक में फोर्टी नाइन। तो यूजिंग रिमाइंडर थ्योरम हमने जब x को जीरो पुट किया तो रिमाइंडर सेवन के इक्वल होगा, जब x को टू पुट करोगे रिमाइंडर नाइन के इक्वल होगा, जब x को थ्री पुट करोगे रिमाइंडर फोर्टी नाइन के इक्वल हो जाएगा। और तीनों अननोन ए बी सी निकाल के आपको यहाँ पुट करना था, ए बी सी की वैल्यू, आपका आंसर आ जाएगा। ओके, क्लियर है। Next question number thirty seven, again same question, simple सा है, यूज रिमाइंडर थ्योरम लगा सकते हो आप यहाँ पे। ठीक है, क्वेश्चन यहाँ पे क्या है कि x minus a and x minus b are the factor of x square plus a x plus b, then a and b की वैल्यू फाइंड करो। अगेन कॉन्सेप्ट वही लगेगा, अगर फैक्टर है तो फैक्टर के केस में क्या होता है, रिमाइंडर जीरो हो जाता है। फैक्टर के केस में रिमाइंडर जीरो हो जाता है, तो रिमाइंडर को आप जीरो ही रखोगे जब हम आप x को a पुट करोगे और x को b पुट करोगे। कहने का मतलब ये है कि एक आपके पास क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन कर रहे हैं हम लोग, एक मान लो पॉलिनोमियल है एफ ऑफ एक्स जो आपका है x square plus a x plus b, इसको हमने डिवाइड किया x माइनस ए से। ठीक है, x माइनस ए फैक्टर है, मतलब अगर फैक्टर है, अगर x minus a factor is equal to zero put करो तो x की वैल्यू आ जाएगी a, मतलब x is equal to a इसका रूट होगा। तो हम निकालेंगे f ऑफ ए, तो f ऑफ ए जीरो के इक्वल होगा, मतलब जहाँ जहाँ x है वहाँ पे पुट करो तो ये हो जाएगा a square plus a into a plus b is equal to zero, मतलब a square plus a square ये हो जाएगा two a square plus b is equal to zero. ये।
दूसरा उसने कहा है कि x माइनस बी भी फैक्टर है, तो x माइनस बी को इक्वल टू जीरो पुट किया तो x की वैल्यू b। आप जब x को b पुट करोगे यानी कि f ऑफ b जो होगा वो भी जीरो के इक्वल होगा। तो अब f ऑफ b मतलब b square plus a into b plus b is equal to zero होगा। ये हो जाएगा b square plus a b plus b is equal to zero, ये आ जाएगा। अब नेक्स्ट उस क्या कर सकते हो आप, दो इक्वेशन दो अननोन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। मतलब कहने का मतलब है यहाँ से आप b निकाल लो, b की वैल्यू आ जाएगी टू ए स्क्वायर और यहाँ पे b के प्लेस पे टू ए स्क्वायर पुट कर देना, ठीक है। एक कॉन्सेप्ट ये है, ये काम कर सकते हो, ठीक है, और क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा आपका, ओके। दूसरा दूसरा काम ये कर सकते हो, ठीक है, देखो ये थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, ठीक है। दूसरा स्टेप आप ये कर सकते हो, उसने कहा x minus a and x minus b factor है, ठीक है। हम दूसरे मेथड पे जा रहे हैं, मैंने ये भी बता दिया जो बेसिक कॉन्सेप्ट दिमाग में आता है। उसने कहा x minus a and x minus b factor है, x minus a and x minus b factor है, ठीक है। जैसे मान लो अगर 12 को आप लिखते हो two into two into three, तो मतलब 2 और 3 इसका फैक्टर है। लेकिन आप किसी दो को मल्टीप्लाई करो, जैसे 2 इंटू टू को मल्टीप्लाई कर दो 4, तो 4 भी तो इसका फैक्टर आता है। या 2 इंटू थ्री मल्टीप्लाई कर दो 6, तो 6 भी तो 12 का फैक्टर होगा। मतलब अगर x माइनस ए और x माइनस बी फैक्टर है एफ एक्स का, तो इनका मल्टीप्लीकेशन जो आएगा वो भी फैक्टर रहेगा x square plus a x plus b का, क्योंकि यहाँ पे डिग्री 2 है, इसके दो ही फैक्टर होंगे। मतलब इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करोगे वो x square plus a x plus b के इक्वल होगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पे जो एफ ऑफ एक्स जो होगा वो x माइनस ए और x माइनस बी का प्रोडक्ट होगा, हम ये बोल सकते हैं, क्योंकि दो ही फैक्टर होगा यहाँ पे एफ एक्स का, क्योंकि पावर 2 है। तो एफ एक्स क्या है हमारे पास, इनको मल्टीप्लाई करेंगे हो जाएगा x square plus a x plus b, ये एफ एक्स है, इनको मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा x square minus a x minus b x plus a b, तो ये आपका ये आ जाएगा x square minus b x minus a x plus a b, यानी कि x square plus a x plus b is equal to x square plus x common ले लो minus b minus a plus a b. अब ये दोनों पॉलिनोमियल इक्वल है, तो रिस्पेक्टिव कोफिशिएंट जो होगा वो भी इक्वल होगा। कहने का मतलब है जैसे यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है, वो इक्वल होगा। यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट ए है और यहाँ पे एक्स का coefficient minus B minus A है, ये भी इक्वल होगा आपस में। इस चीज़ को यूज़ करेंगे कंपेयरिंग कोफिशिएंट, ठीक है। कॉन्सेप्ट लगा रहे हैं हम comparing the coefficient on both side. तो यहाँ पे जो ए है आपका, यहाँ पे जो ए है ये ए, वो माइनस बी माइनस ए के इक्वल हो जाएगा। तो ए को यहाँ ले आओ तो ये हो जाएगा twice of A is equal to minus B. यहाँ पे कांस्टेंट है बी और यहाँ पे कांस्टेंट है ए इंटू बी, ये भी इक्वल हो जाएगा आपस में। तो b is equal to A into B, ठीक है। तो इस बी और बी को कैंसिल आउट करोगे तो ए की वैल्यू आ जाएगी वन। तो ए वन हो गया तो बी क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा ट्वाइस ऑफ ए, यानी कि बी की वैल्यू हो जाएगी माइनस टू। तो A one B minus two, तो A one B minus two option A आपका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? तो जो हमने last step last method use किया था उसको भी आप यूज़ कर सकते हो और इस मेथड को यूज़ करके तो क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। लेकिन ये मेथड में क्या होता है, बहुत बार आगे जो हमने x माइनस ए और x माइनस बी को मल्टीप्लाई किया है तो आगे k भी आता है कांस्टेंट बैलेंस करने के लिए। तो ज़्यादा मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, यहाँ पे बिना k लेके भी हमने सॉल्व किया है, ठीक है। वैसे हमें आगे k लगाना चाहिए था, ठीक है। नहीं तो आप अगेन जो फर्स्ट मेथड था कि x माइनस ए को इक्वल टू जीरो पुट करके x को a पुट किया, उससे एक इक्वेशन बनाया, फिर x को b पुट किया, उससे दूसरा इक्वेशन बनाया और दो इक्वेशन दो वेरिएबल उनको सॉल्व किया, a और b की वैल्यू आ जाएगी। वो बिल्कुल बेसिक मेथड है, उसमें कुछ सोचना नहीं है आपको। और जो दूसरा है इसमें हमने दो फैक्टर को मल्टीप्लाई करके एक नया फैक्टर बनाया, ठीक है। जो नया पॉलिनोमियल बना वो जो ओरिजिनल पॉलिनोमियल उसके इक्वल होगा, ठीक है। और हमने कोफिशिएंट को कंपेयर कर दिया। ओके, चलो थर्टी एट भी एग्जैक्ट, थर्टी एट भी एग्जैक्टली सेम है, ठीक है। थर्टी एट आप लोग कर लेना खुद से, ठीक है। थर्टी एट मैं स्किप कर रहा हूँ, thirty eight exactly same question है। देखो यहाँ पे बस x minus A x minus B है, बस यहाँ पे माइनस बी आ गया है, बाकी एग्जैक्टली क्वेश्चन सेम है, ठीक है। बस यहाँ पे माइनस बी आ गया है, तो यहाँ पे जो ये प्लस बी था ये माइनस बी हो जाएगा। कहने का मतलब ये जो ए इंटू बी जो हमने किया यहाँ पे माइनस बी आ जाएगा, तो ये ए माइनस वन के इक्वल हो जाएगा और बी मेरे ख्याल से प्लस टू के इक्वल हो जाएगा, या ऐसे जो भी होगा ऐसे ही कुछ होगा, ठीक है। तो आप थर्टी एट खुद से कर लेना, हम मूव कर रहे हैं आगे next thirty nine and question number forty पे। ओके, वेट अ मिनट।
चलो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखो, ठीक है, ख़त्म करते हैं, बस दो क्वेश्चन बचा। थर्टी नाइन में क्या था, रेशियो ऑफ द रिमाइंडर, तो एफ एक्स गिवन है आपके पास x square plus a x plus b, इसको डिवाइड किया गया एक्स माइनस टू और एक्स माइनस थ्री से रिस्पेक्टिवली, ठीक है। तो रिमाइंडर का रेशियो है फाइव इज टू फोर है। तो पहले तो आप एक्स माइनस टू से जब डिवाइड करके रिमाइंडर फाइंड करो, तो जब एक्स माइनस टू से रिमाइंडर निकालना होगा आप इक्वल टू जीरो पुट करोगे, एक्स की वैल्यू टू आएगी, तो आप एफ ऑफ टू पुट करोगे। यहाँ पे एफ ऑफ टू कितना आ रहा है, टू का स्क्वायर मैं डायरेक्टली कर रहा हूँ, four two a plus b, ठीक है। नेक्स्ट एक्स माइनस थ्री से डिवाइड किया गया इक्वल टू जीरो, तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे थ्री आएगी, एफ ऑफ थ्री निकालो, तो यहाँ हम थ्री पुट करेंगे तो ये हो जाएगा नाइन प्लस थ्री ए, ये प्लस बी रहेगा। अब उसने कहा है इनका रिमाइंडर, मतलब f of two upon f of three का जो रिमाइंडर है वो फाइव अपॉन फोर है, तो यानी कि four plus two a plus b upon nine plus three a plus b जो है वो फाइव अपॉन फोर के इक्वल है। क्रॉस मल्टीप्लाई करो, फोर यहाँ मल्टीप्लाई होगा, ये टर्म यहाँ मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो इससे क्या आएगा, इससे ये आ जाएगा आपके पास, ठीक है, चलो थोड़ा नीचे सॉल्व करते हैं। इससे ये आ जाएगा आपके पास, ये हो जाएगा sixteen plus eight a plus four b, और ये हो जाएगा forty five plus fifteen a plus five b, ठीक है। तो बी ए को एक साइड कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका eight a plus four b minus fifteen a minus five b is equal to forty five minus sixteen. Eight a minus fifteen a minus seven a four b minus five b minus b is equal to twenty nine, ठीक है। ये आपका एक इक्वेशन आ गया ए और बी में। दूसरा उसने क्या कहा था, देखो दूसरा उसने ये कहा था कि x माइनस वन फैक्टर है। अगर x माइनस वन फैक्टर है तो कहने का मतलब ये है कि अगर x माइनस वन फैक्टर है।
यानी कि x is equal to one जब पुट करोगे तो ये वैल्यू f ऑफ x की ज़ीरो हो जाएगी, यानी कि f ऑफ वन जो है वो इक्वल टू ज़ीरो होगी। तो वन पुट करो तो ये हो जाएगा one plus a plus b is equal to zero, ठीक है। अब यहाँ से हम चाहे तो b की वैल्यू निकाल सकते हैं। B क्या आ जाएगा, minus a minus one, minus a minus one, और इस b को हम यहाँ पुट कर देंगे, इस b को उठा के हम यहाँ पुट कर देंगे। पुट करो minus seven a minus a minus one is equal to twenty nine, minus seven a plus a, और ये आ जाएगा plus one is equal to twenty nine, तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स ए और वन यहाँ माइनस किया ट्वेंटी एट, तो आपके पास ए की वैल्यू आ गई minus twenty eight upon six, यानी कि माइनस फोर्टीन बाई थ्री ए की वैल्यू। तो बी क्या हो जाएगा, तो b is equal to minus of minus fourteen by three minus one, ये हो जाएगा fourteen by three minus one, LCM लोगे ये इलेवन बाई थ्री आ जाएगा। बी की value eleven by three and a की value minus fourteen by three, ये आपका आंसर होगा। तो ऑप्शन पे जाएंगे minus fourteen by three and minus eleven by three, sorry eleven by three and fourteen, eleven by three, ठीक है। ऑप्शन बी आपका मैच करेगा, ऑप्शन बी आपका मैच कर जाएगा, option B will be the correct answer over here, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी पे, ठीक है। अब फोर्टी पे थोड़ा सा ध्यान देना, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट चेंज होगा अब, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी पे आ रहे हैं, फोर्टी पे थोड़ा सा कॉन्सेप्ट चेंज होगा, उस पर ध्यान देना। उम्मीद है अभी तक क्लियर होगा, आप, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन लास्ट में ऐड किया गया था, अगेन थोड़ा सा कॉन्सेप्ट सब में नया था, थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, लेकिन एक बार दो बार कर लोगे आप यूज टू हो जाओगे इन सारे क्वेश्चन के लिए और आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो दो मिनट वेट करो, बस इरेज करने दो, फिर हम क्वेश्चन नंबर लास्ट फोर्टी, मतलब ये आज का लास्ट क्वेश्चन है और इस चैप्टर का क्वेश्चन सारा कंप्लीट हो जाएगा, ओके। अब देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखो, देख के लगेगा बहुत ही पता नहीं क्या ही है क्वेश्चन में, तो वाकई अगर किसी ने इस टाइप के क्वेश्चन को प्रैक्टिस नहीं करके रखा होगा तो उसके लिए डिफिकल्ट है, ठीक है। कॉन्सेप्ट दिमाग में नहीं आएगा, कॉन्सेप्ट क्या लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया रिमाइंडर क्या होगा अगर हम x की पावर 45 प्लस x की पावर 25 प्लस x की पावर 14 प्लस x की पावर 9 प्लस x को डिवाइड करते हैं g x x square minus one से, तो रिमाइंडर क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ नहीं करना, यहाँ पे अगेन हम कोफिशिएंट ही कंपेयर करेंगे दोनों साइड। यहाँ पे हम डिवाइड करके हम रिमाइंडर फाइंड नहीं कर सकते, बहुत बड़ी बड़ी वैल्यू है, तो यहाँ पे हम कोफिशिएंट कंपेयर करेंगे, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्या लगेगा, कॉन्सेप्ट लगेगा डिविडेंड इज इक्वल टू, लिख रहा हूँ मैं, कॉन्सेप्ट यही लगाएंगे हम, डिविडेंड।
is equal to divisor into quotient plus remainder. Polynomial तो यहाँ पे are of x मतलब रिमाइंडर एक पॉलिनोमियल भी आ सकता है। देखो अब जो जिससे डिवाइड किया गया है ना वो एक्स स्क्वायर माइनस वन है, मतलब एक्स प्लस वन और इसको हम एक्स माइनस वन में फैक्टराइज कर सकते हैं। तो डिविडेंड क्या है? डिविडेंड हमारे पास है एक्स की पावर फोर्टी फाइव, एक्स की पावर ट्वेंटी फाइव, एक्स की पावर फोर्टीन, एक्स की पावर नाइन एंड एक्स। डिवाइजर क्या है हमारे पास? एक्स स्क्वायर माइनस वन यानी कि एक्स प्लस वन और x minus one into quotient आएगा इंटू रिमाइंडर आएगा। अब देखो अगर आपने पॉलिनोमियल पढ़ा है तो आपको पता है अगर टू डिग्री पॉलिनोमियल से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर जो की पॉसिबिलिटी है वो कोई कांस्टेंट आएगा या वन डिग्री पॉलिनोमियल आ सकता है। तो यहाँ पे हम इसको वन डिग्री पॉलिनोमियल मान के चल रहे हैं are of x को, इसको मान रहे हैं a x plus b remainder है हमारा, क्योंकि अगर हम टू डिग्री से डिवाइड कर रहे हैं, सेकेंड डिग्री पॉलिनोमियल से डिवाइड कर रहे हैं तो रिमाइंडर वन डिग्री का आ सकता है, और अगर नहीं आना होगा तो ए की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, अपने आप वो कांस्टेंट हो जाएगा। ठीक है, तो बेसिकली हमें यहाँ पे ए और बी फाइंड करना है। अब देखो हम करना कुछ नहीं है, यहाँ पे एक फैक्टर, अगर यहाँ पे देखो हम बस ए और बी निकाल लें, तो हमने क्या किया यहाँ पे इसका देखो इसका जीरोस माइनस वन है, इसका जीरो वन है, तो एक बार हम एक्स को पुट करते हैं वन पूरे इक्वेशन में, तो ये क्या हो जाएगा वन की पावर फोर्टी फाइव वन, वन की पावर ट्वेंटी फाइव वन, वन की पावर फोर्टीन वन, वन की पावर नाइन वन और वन की पावर यहाँ तो वन ही है, एक्स प्लस वन तो one plus one two, x minus one, one minus one zero into quotient plus a into x मतलब a into one a plus b, ये तो ज़ीरो हो गया, तो ये कितना गया five is equal to a plus b, five is equal to a plus b आ गया यहाँ पे। समझ में आया? अब नेक्स्ट क्या करेंगे, नेक्स्ट हम पुट कर देंगे x को माइनस वन, इसका रूट माइनस वन है तो माइनस वन पुट करेंगे। वैसे कुछ भी पुट कर सकते हो, वो आपके ऊपर है, लेकिन वन और माइनस वन करोगे तो क्वेश्चन ईजिली सॉल्व हो जाएगा। तो हम x को पुट करेंगे अब नेक्स्ट में, putting x is equal to minus one, तो ये माइनस वन की पावर फोर्टी फाइव, तो अगर पावर ऑड है, नेगेटिव नंबर है तो माइनस वन हो जाएगा। माइनस वन की पावर ट्वेंटी फाइव तो ये माइनस वन होगा, ये प्लस वन होगा, ये माइनस वन आएगा, ये माइनस वन आएगा, ये देख लेना आप लोग खुद से। इज इक्वल टू ये अगेन ज़ीरो हो जाएगा, ये पूरा टर्म ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जब आप x को माइनस वन पुट करोगे, यहाँ पे minus one plus one zero, तो ये ज़ीरो हो जाएगा, प्लस यहाँ पे आ जाएगा माइनस ए प्लस बी, ये आ जाएगा। तो यहाँ सिंप्लीफाई करके आ जाएगा minus one plus one cancel out, minus three, minus three is equal to minus a plus b.
ठीक है, तो यहाँ से b निकाल लो, या यहाँ से हम बोल सकते हैं a की वैल्यू क्या थी, a की वैल्यू हमारे पास, तो ये five is equal to a plus b था। दोनों को ऐड कर दो, ऐड करोगे तो minus three plus five two, minus a plus a cancel out और b twice of b, तो b की वैल्यू आ जाएगी वन। b को यहाँ पे वन पुट करो, a निकाल लो, तो a की वैल्यू हो जाएगी five minus one is equal to four. तो a की वैल्यू फोर, b की वैल्यू वन, हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, सॉरी हमें तो रिमाइंडर निकालना है, तो हमें a और b नहीं, रिमाइंडर ये था हमारा ए एक्स प्लस बी, जो आर एक्स था वो हमारा है ए एक्स प्लस बी, तो ए आया है फोर तो ये हो जाएगा फोर एक्स, बी आया है वन तो four x plus one, four x plus one option C आपका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? तो यहाँ पे ये चैप्टर कंप्लीट होता है। तो जिनका डाउट था, जो क्वेश्चन रह गया था, उम्मीद है ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। ऐसे ही अगर आप नए बुक से देख रहे हो, थोड़ी बहुत क्वेश्चन मिस लगेगा आपको कि क्वेश्चन छूट गया है, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं नए बुक से क्वेश्चन लेके उसका सोल्यूशन प्रोवाइड करा दूंगा आपको, मैं खुद कर दूंगा। ओके, बस हेल्प कर देना, कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हो कि सर इस में इतने क्वेश्चन मिसिंग है, या क्वेश्चन नंबर ही बता सकते हो, सर क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन आप अपनी बुक से बताना, जो नई बुक है उससे बताना, पुरानी बुक से तो मैंने डाला ही है, तो आप अपनी नई बुक से बताओगे तो मैं सीधा उन क्वेश्चन को उठा के उसका वीडियो बना दूंगा। क्वेश्चन नंबर thirty nine, forty three, forty one, twenty five, ठीक है, ऐसा हो सकता है। ओके, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो। जल्दी मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care, bye bye.